हेलो दोस्तों, CooStich Channel में आपका स्वागत है। ये जो आप पाउडर देख रहे हैं इसे मैंने घर पर बनाया है। ये वेट लॉस के लिए बहुत ही फ़ायदा करता है। इसे खाने से हमारे शरीर के अंदर कई बीमारियां दूर होती हैं। ये खाने को डाइजेस्ट करता है। जिनकी पेट बाहर निकली हो या किसी के मांसपेशियां या हड्डियों में दर्द हो, उसके लिए भी बहुत ही फ़ायदा करता है। इसे मैंने तीन इंग्रेडिएंट से बनाया है, मीठी सौंफ, अजवाइन और जीरा। अब हमें इन्हें किस तरीके से लेना है और इसकी तासीर क्या होती है मैं आपको बता रही हूँ। ये मीठी सौंफ है, इसकी तासीर ठंडी होती है और इसे हम वैसे भी मसालों में यूज़ करते हैं। मैं आपको दिखाती हूँ। हमें मोटी सौंफ लेनी है, आप बारीक वाली सौंफ ना लें जिसे हम खाना खाने के बाद खाते हैं। ये अजवाइन है, इसकी तासीर गर्म होती है और हमें आसानी से किचन के अंदर ही मिल जाती है। जिनका खाना डाइजेस्ट ना होता हो उसे डाइजेस्ट करती है। ये जीरा है, इसकी तासीर भी गर्म ही होती है और कई गुणों से भरपूर होता है। हर सब्जी में इसका तड़का लगाकर ही सब्जी को बनाया जाता है। सबसे पहले मीठे सौंफ को सिम आंच पर हमें रोस्ट कर लेना है। ध्यान रखना है सिम आंच पर ही रोस्ट करें और इसका हमें कलर नहीं चेंज करना है। थोड़ा सा रोस्ट करने के बाद इन्हें हमें ठंडा होने के लिए एक प्लेट में निकाल लेना है। आप चाहें तो तीनों इंग्रेडिएंट्स को भी रोस्ट कर सकते हो, लेकिन मैंने इसे अलग-अलग रोस्ट किया है। अब जीरा को कढ़ाई में डालकर सिम आंच पर रोस्ट कर लेना है। मैंने इन मसालों को इकट्ठा रोस्ट इसलिए नहीं किया क्योंकि ये मैं पाउडर 15-20 दिन के लिए बना रही हूँ और इसकी इंग्रेडिएंट्स जो हैं काफ़ी ज़्यादा हैं। मैं आपको बताना भूल गई, हमें एक कटोरी मीठी सौंफ लेनी है और आधा कटोरी जीरा और आधा कटोरी अजवाइन डालकर इन्हें रोस्ट करना है। अब इन्हें ठंडा होने के लिए प्लेट में निकाल दें और अजवाइन को गैस बंद करने के बाद कढ़ाई में डालकर इसे रोस्ट करें। अजवाइन को ज़्यादा देर रोस्ट नहीं करना है, उसी प्लेट में ठंडा होने के लिए इसे निकाल दें। ये मैं तीन चार टुकड़े दालचीनी के ले रही हूँ। ये भी बहुत ही गुणकारी होती है। ये हमारे ब्लड प्रेशर, डायबिटीज़, हड्डियों के लिए बहुत ही फ़ायदा करती है। आप नहीं डालना चाहते तो इसे स्किप कर सकते हैं। मैं इसे इसके अंदर डाल रही हूँ। अब मसालों को हमें पाँच से सात मिनट तक ठंडा होने देना है। मसाला ठंडा हो चुका है। अब इसे मिक्सी जार में डालकर फाइन सा पाउडर बना लेना है।
अगर आप काढ़ा बनाकर पीना चाहते हैं तो ध्यान रखें, इन मसालों को हमें रोस्ट नहीं करना है। ऐसे ही मिक्सी जार में डालकर दरदरा पीसकर एक कंटेनर में रख लेना है। पाउडर बनकर तैयार हो गया है। अब इसे आप बाउल में निकाल लें और एयर टाइट कंटेनर में भरकर रख दें। आप इस पाउडर को किचन में ही रखें, फ्रिज में बिल्कुल ना रखें। इसे हमें कैसे यूज़ करना है मैं आपको बताती हूँ। एक गिलास आप गुनगुना पानी लें। खाना खाने के आधा घंटा बाद आधा चम्मच लेकर इस पानी के साथ इसे खाएं या आप इस पाउडर को पानी के अंदर घोलकर भी पी सकते हैं। इस पाउडर को खाने से हमारे शरीर की कई बीमारियां दूर होती हैं। जैसे किसी की चर्बी आसपास की बड़ी हो वो भी कम होती है और जो पेट बड़ा हुआ हो वो भी कम होता है और हमारे खाने को और हाजमे को बिल्कुल बराबर सेट रखता है। अगर आपको बाथरूम ज़्यादा आता है तो इसे काढ़ा बनाकर पिएं, लेकिन ध्यान रखना है इन मसालों को हमें रोस्ट नहीं करना है। जैसे मैंने बताया, उन्हें दरदरा पीसकर एक गिलास पानी में उबलने के लिए रख दें और आधा गिलास होने तक उसका वेट करें और उसे हमें खाली पेट सुबह सिप सिप करके पीना है। इससे बहुत ही फ़ायदा मिलता है। आप चाहें तो काढ़ा बनाते समय इसके अंदर टेस्ट के लिए देसी गुड़ या सेंधा नमक भी डाल सकते हैं। वेट लॉस पाउडर बनाने की जानकारी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। लाइक करें, शेयर करें। जो मेरे चैनल पर पहली बार विज़िट कर रहे हैं सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। Thanks for watching and supporting.